हेलो फ्रेंज, स्वागत है आपके अपनी चैनल वाटिन इंडिया पर आज हम बात करेंगे गर्भबती महिलाओं के लिए सोने के सही तरीके के बारे में गर्भाबस्था एक खूब सुरत सफ़र है लेकिन इस दवरान सही तरीके से सोना बहुत जरूरी होता है ताकि मा और सिशू दोनों स्वस्त रह सके तो आईए जानते हैं गर्भबती महिलाओं को कैसे सोना चाहिए ताकि गर्भ और सिशू पर कोई दवाब ना पड़े सिशू तक सही मात्रा में ऑक्सीजन पहुँचे और खूण की कमी नहीं हो दोस्तों गर्भाबस्था के दवरान सबसे सही तरीका होता है बाई और करबट लेकर सोना इसे left side sleeping position कहा जाता है बाई और सोने से गर्भ में सिशू को सही मात्रा में ऑक्सीजन और पोशक तत्व मिलते हैं साथ ही इस position से आपकी किर्णी सही तरीके से काम करती है और सरीर से विशाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद मिलती है अगर आप सोने के दवरान कमर और पेत के बीच सपोर्ट चाहते हैं तो आप एक नरम तक्या उप्योग कर सकती है यह आपकी रीड की हड़ी और सीसू दोनों के लिए आरामदायक होगा इससे आपकी कमर दर्द से भी रहत मिलेगी और समस्या भी ज़्यादा नहीं होगी कोशिज करें कि अपने पीठ के बल ना सोएं क्योंकि इससे आपके गर्भ और रक्त संचार पर दबाब पर सकता है जो आपके और आपके शीसू के लिए नुक्सान दे हो सकता है दोस्तों ध्यान दे कि गर्भाबस्था के तीसरे तिमाही में बाई और करबट लेकर सोना खास तोर पर फायदेमंद होता है क्योंकि इस दवरान सीसू का वजन बढ़ चुका होता है और बाई और सोने से आपकी रक्त धमनियों पर दबाब कम पड़ता है आप इस दवरान अपने पैरों के बेच एक तक्या रखकर भी सो सकती है ताकि आपको आराम महसूस हो अगर आपको सीने में जलन या ACDT महसूस होती है तो सीर और छाती को थोड़ा उंचा रखने की कोशिश करें इसके लिए आप तक्ये का सहारा ले सकती है इससे आपको सोने में आसानी होगी और ACDT की समस्या कम होगी साथ ही गरभावस्था के दवरान आरम दायक और धीले कपड़े पहन कर सोना बहु जरूरी होता है इससे आपको अच्छी निंद मिलेगी और कोई असुबिधा भी नहीं होगी कमरे का तापमान नौर्मल होना चाहिए ताकि निंद में कोई परिशानी आपको नहीं हो तो दोस्तों ये थे गरभावस्था में सोने के कुछ सही तरीके जिन से मा और सिसु दोनों सुरक्षित और आराम दायक महसूस करते हैं समस्या भी नहीं होती है गलत तर प्रभाव उनके गर्भ में पल रहसी सुपर पढ़ता है इसलिए आपको सही तरीके से ही सोना चाहिए अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आपके कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में जरू करें ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं आपका बहुत बहुत धनेवाद थैंक्यू भेरी मच